तो दोस्तों, 18वीं लोकसभा के लिए 13 मई को मतदान हो गया था और अब 4 जून वो तारीख है जब ये तय हो जाएगा कि रतलाम झाबुआ अलीराजपुर संसदीय क्षेत्र से आखिर कौन 18वीं लोकसभा में जाएगा, वहाँ पर हमारी आवाज़ बनेगा। तो 4 जून को लेकर कई सारी आप लोगों के मन में जिज्ञासाएँ हैं, कई सारे सवाल हैं। तो हम आपको ये स्पष्ट कर दें कि जो औसत निकला है आठों विधानसभाओं में काउंटिंग के राउंड्स का, वो औसत निकला है कि कुल 16 राउंड के आसपास होंगे, यानी कि 16 राउंड में औसतन नतीजा निकल आएगा। कहीं पर 18 राउंड है, कहीं पर 14 है, कहीं पर 16 है, कहीं 15 है, लेकिन आठों विधानसभाओं का जो औसत निकला है वो 16 राउंड निकला है। यानी 16 राउंड आते आते ये तय हो जाएगा कि कौन झाबुआ रतलाम अलीराजपुर का नया सांसद होगा। और रुझानों की अगर हम बात करें तो कम से कम आठ राउंड ऐसे होंगे जहां आठ राउंड आते आते ये स्पष्ट हो जाएगा कि कौन आखिर 18वीं संसद में जाने के रास्ते की ओर तेज़ी से दौड़ रहा है, तेज़ी से बढ़ रहा है। तो ये सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है कि सात से आठ राउंड में ये तस्वीर साफ हो जाएगी कि कौन इसमें आगे जा रहा है। लेकिन अगर मुकाबला नेक टू नेक हुआ तो कुछ राउंड और इंतज़ार करना पड़ेगा। बारहवें राउंड तक जाकर ये तस्वीर, जो धुंधली तस्वीर है, वो थोड़ी साफ होनी शुरू होगी। लेकिन उम्मीद है कि ये आठ राउंड में ही ये तस्वीर धुंधली से साफ होनी शुरू हो जाएगी। नौवां, दसवां, ग्यारह राउंड आते आते तस्वीर लगभग साफ होने लगेगी। हो सकता है समर्थकों की भीड़ जुटने लगे, आतिशबाजी शुरू हो जाए, कहीं पर पटाखे और मिठाइयाँ भी बंटने लगे। लेकिन ये इसके लिए भी कम से कम आपको आठ राउंड का इंतज़ार करना पड़ेगा। आपको बता दें कि पहले झाबुआ में, जिला मुख्यालय झाबुआ में रतलाम, अलीराजपुर और झाबुआ के करीबन छः छः हज़ार के आसपास जो डाक मतपत्र हैं, जो कर्मचारियों ने दिए हैं या दिव्यांगों या जो अति बुजुर्ग हैं उन्होंने दिए हैं, उसकी काउंटिंग होगी। उसके बाद ईवीएम की काउंटिंग शुरू होगी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण। और आपको बता दें कि इस बार करीब पंद्रह लाख सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा वोट गिने जाने हैं ईवीएम में, तीनों जिलों की आठों विधानसभा क्षेत्र पे। आपको फिर से बता दें कि आठ विधानसभा क्षेत्र कौन से हैं। अलीराजपुर में है अलीराजपुर और जोबट, झाबुआ में है झाबुआ विधानसभा, थांदला और पेटलावद, रतलाम में है रतलाम शहर, रतलाम ग्रामीण और सैलाना। और विधानसभा के लिहाज से हम आपको बता दें तो रतलाम शहर और रतलाम ग्रामीण, पेटलावद और अलीराजपुर, ये चार विधानसभा पर बीजेपी ने कब्जा किया था। और सैलाना में भारत आदिवासी पार्टी ने कांग्रेस और बीजेपी को हराकर बढ़त हासिल की थी, मध्य प्रदेश में अपना खाता खोला था। और थांदला 1300 वोटों से कांग्रेस जीती थी। झाबुआ में डॉक्टर विक्रांत भूरिया कांग्रेस के करीब साढ़े पंद्रह हज़ार वोटों से जीते थे और जोबट में सेना महेश पटेल अड़तीस हज़ार से ज़्यादा वोटों से जीती थी। तो इस तरीके से विधानसभा में बंटवारा हुआ था और विधानसभा की कुल लीड को अगर हम जोड़ें तो बीजेपी विधानसभा 2023 में पच्चीस हज़ार से ज़्यादा वोटों से लीड ले रही थी, आगे थी। अब यहाँ पर उम्मीदवार आप तस्वीर में देखिए, कांग्रेस से kantilalbhuria हैं, बीजेपी से anitanagarsinghchouhan हैं, तो भारत आदिवासी आदिवासी पार्टी से इंजीनियर बालू सिंह गामड़ हैं। ये तीन चेहरे आपकी स्क्रीन पर, इनके बीच में ये मुकाबला है। और kantilalbhuria की अगर हम बात करें तो ये उनके राजनीतिक जीवन का अंतिम चुनाव माना गया और उन्होंने खुद अपने मुंह से क्या कहा था वो आप सुन लीजिए, जब उन्होंने नामांकन रैली में कहा था, ये सुनिए।
और ये मेरा आखिरी चुनाव है, फिर आप, आप लोगों के साथ हम लोग काम करेंगे, समाज सेवा भी करेंगे। ये kantilalbhuria आखिरी दम तक आपकी लड़ाई लड़ता रहेगा, आखिरी दम तक लड़ता रहेगा। चाहे भोपाल की लड़ाई लड़ना पड़े, चाहे दिल्ली की लड़ना पड़े, हम लड़ेंगे और हमारा अधिकार लेके रहेंगे।
तो kantilalbhuria के लिए ये अंतिम चुनाव है, तो नागर सिंह चौहान की राजनीति के लिए भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण चुनाव माना जा रहा है। नागर सिंह चौहान चौथी बार पांच चुनाव लड़े हैं विधानसभा के, चौथी बार वो अलीराजपुर के एमएलए बने और इस बार उनको मध्य प्रदेश शासन ने तीन महत्वपूर्ण महकमे देकर कैबिनेट मंत्री बनाया है। वो मध्य प्रदेश के वन, पर्यावरण और अनुसूचित जाति विकास मंत्री हैं और न सिर्फ संगठन ने उनको मंत्री बनाया बल्कि उनकी धर्मपत्नी जो जिला पंचायत की अध्यक्ष थी उनको परिवारवाद के आरोपों को दरकिनार करते हुए, क्योंकि बीजेपी को पता था कि कांग्रेस ये आरोप नहीं लगा पाएगी क्योंकि बेटा kantilalbhuria का एमएलए है और kantilalbhuria लड़ रहे हैं, तो कम से कम इस पर कांग्रेस काउंटर नहीं करेगी। anitanagarsinghchouhan को टिकट दिया। अब anitanagarsinghchouhan अगर जीत जाती हैं तो संगठन में नागर सिंह चौहान का कद बढ़ेगा, लेकिन अगर हार जाती हैं तो वो संगठन और सरकार दोनों में कमज़ोर होंगे। ये नतीजे कम से कम ये स्पष्ट सामने दिखाई देते हैं। इंजीनियर बालू सिंह गामड़ की बात कर लेते हैं। विधानसभा चुनाव पेटलावद उन्होंने लड़ा था और करीब पंद्रह हज़ार से ज़्यादा वोट लेकर वो आए थे। वो जीत तो नहीं पाए, लेकिन निर्मला भूरिया की जीत और वाल सिंह मेड़ा की हार की वजह जरूर बन गए थे।
नौकरी छोड़कर वो सरकारी राजनीति में आए हैं, पहले जेएस में थे, फिर भारत आदिवासी पार्टी में इस बार चुनाव लड़ रहे हैं और सैलाना इलाके में उन्होंने काफ़ी नौकरी की है और उस इलाके से उनको काफ़ी उम्मीद है, वहाँ से उनके एमएलए भी हैं। अब अगर उनको अच्छा खासा नंबर आ जाता है तो उनकी सियासत आगे कंटिन्यू रहेगी, लेकिन नंबर कमज़ोर रहे तो फिर उनकी सियासी पारी आगे क्या रुख लेगी उसका भी हमको आगे इंतज़ार करना पड़ेगा, ये नंबर तय करेंगे। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। हमने आपको बताया कि कितने राउंड महत्वपूर्ण हैं, किस किस की पद प्रतिष्ठा दांव पे लगी है। पंद्रह लाख से ज़्यादा वोट गिने जाने हैं और कम से कम सोलह राउंड का एवरेज है। आठ राउंड यानी करीब आठ लाख वोट जब तक गिन लिए नहीं लिए जाते तब तक कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। तीन जिले, आठ विधानसभाएं और आपको फिर बता दें कि रिटर्निंग अधिकारी इस पूरी लोकसभा की झाबुआ कलेक्टर नेहा मीणा है। उन्हीं को यहाँ से साझा नतीजे, साधा साझा जो बढ़त है जो वो भी बताना है, नतीजे भी देना है और जीत का प्रमाण पत्र भी देना है। तो आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।